नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम बबलू वर्मा, Paper Hacker में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स आज जो देखने वाले हैं वो अपना हो जाएगा, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत ही इंपॉर्टेंट अपना क्वेश्चन रहने वाला है। और जिस किसी को भाई नोट्स चाहिए तो बिल्कुल आपको पट्टी पे यहाँ पर चल रहा है ना, जो भी नोट्स आपको डाउनलोड करना है बिल्कुल हमारी साइट से डाउनलोड कर सकते हैं W W W paper hacker dot in से, ठीक है। जो भी आप यहाँ से डाउनलोड करना चाहते हैं, यहाँ पर जो कुछ यहाँ पर चल रहा है ना वो सब कुछ आपको मिल जाएगा W W W paper hacker dot in में। अगर आप ऐप्स डाउनलोड करना चाहते हैं तो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट आपको मिल जाएंगे। अगर पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो आपको पे करना पड़ेगा, ठीक है। तो बढ़ते हैं फटाफट क्वेश्चन की ओर। आज का जो क्वेश्चन होगा बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, छब्बीसवां क्वेश्चन। इसमें क्या देखने को मिलेगा, बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन की ओर। तो बात करते हैं, हमने मुगल साम्राज्य को पूरा एक प्रकार से पढ़ चुके हैं ना, पूरा एक प्रकार से पढ़ चुके हैं, औरंगजेब तक हम पहुंच चुके थे। अब जो लास्ट शासक आते हैं बहादुर शाह जफर, कौन आते हैं? लास्ट शासक आता है मुगल साम्राज्य का, कौन? बहादुर शाह जफर। बहादुर शाह जफर। तो जो बहादुर शाह जफर आते हैं औरंगजेब के बाद लास्ट शासक, ठीक है, तो इनका कोई अस्तित्व नहीं होता है, एक प्रकार से ये कह सकते हैं। तो डायरेक्टली हम कहां बढ़ेंगे, डायरेक्टली बढ़ेंगे, बस आपको याद होना चाहिए कि अंतिम शासक कौन था, तो बहादुर शाह जफर था, ठीक है। अब हम डायरेक्टली कहां बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर 26 की ओर। इनका कोई अस्तित्व ज्यादा नहीं देखने को मिलेगा, वो हम आगे पढ़ लेंगे, ठीक है। तो बात करते हैं मुगल के पतन के मुख्य कारणों की व्याख्या कीजिएगा कि मुगलों के जो पतन हुआ था उसका मुख्य कारण क्या था, ये आपको बताना है। ये दो प्रकार से क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिला है। और नेक्स्ट जो प्रकार से हो जाता है वो जाता है मुगल साम्राज्य के पतन के लिए औरंगजेब कहां तक उत्तरदायी था। जो मुगल साम्राज्य का पतन है उसमें औरंगजेब कहां तक उत्तरदायी रहा था, ये आपको यहां पर पूछ रखा है क्वेश्चन, ठीक है। तो बात करेंगे, उत्तर डालेंगे, उसके बाद एक बॉक्स बनाएंगे, ठीक है। उसमें क्या करेंगे, सबसे पहले जितने भी मुगल शासक रहे उनके बारे में लिखेंगे क्रम वाइज, ठीक है। उसके बाद में क्या लिखेंगे, औरंगजेब के बारे में जो भी कुछ यहाँ पर कमियां देखने को मिल जाती हैं वो लिख देंगे, क्योंकि इससे रिलेटेड ये कमियां आपको देखने को मिलेंगी, ठीक है। तो जो यहाँ पर पढ़ेंगे वो हमें पहले कहाँ लिख देना है, बॉक्स में लिख देना है, जो हमें कुछ याद रहे, ठीक है। तो बात करते हैं, एग्जाम में भी इसे देखे कि हाँ इसे कुछ आता है और अच्छी प्रकार से पढ़ भी रखा है, तो थ्योरी वाइज पहले इन्होंने थोड़ा सा बॉक्स में लिख रखा है, ठीक है। तो ये आपको लिखना बहुत जरूरी है और उसे बेहतर बनोगे तभी आपको नंबर बेहतर मिलेंगे। तो बात करते हैं, स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो बात करते हैं, उसके बाद उत्तर डाल दिया, बॉक्स में बना दिया, सब कुछ लिख दिया। अब हम लिखेंगे थ्योरी की ओर। तो थ्योरी बात करते हैं, मुगलों ने लगभग 200 वर्ष तक शासन किया। कितने? 200 वर्ष तक शासन किया था। औरंगजेब के शासनकाल तक मुगलों की शान शौकत बनी रही। औरंगजेब का जो शासनकाल था तब तक मुगलों की जो शासन, जो कह सकते हैं शान शौकत कह सकते हैं, वो सब बनी रही थी। किंतु 1707 इसमें उसकी मृत्यु होने के पश्चात वह साम्राज्य अधिक दिन तक नहीं टिक पा टिक सका। इसके निम्नलिखित कारण हो जाते हैं। जैसे पहला कारण आपके सामने दे रखा है, वो जाता है औरंगजेब का।
उत्तरदायित्व। औरंगज़ेब का उत्तरदायित्व कैसा था ये आप यहाँ पर देखने को मिलेगा, ठीक है। तो बात करते हैं मुगल साम्राज्य का आखिरी शासक औरंगज़ेब था। यहाँ पर गलत दे रखा है, आखिरी शासक औरंगज़ेब नहीं था, आखिरी शासक हो जाता है बहादुर शाह ज़फ़र, ठीक है। तो बात करते हैं औरंगज़ेब ने उत्तर से लेकर दक्षिण तक मुगल साम्राज्य का विस्तार किया, परंतु उसकी जो व्यक्तिगत कमजोरी और उसकी नीतियों के कारण मुगल साम्राज्य का पतन आरंभ हो गया। मुगल साम्राज्य के पतन को का बीजारोपण औरंगज़ेब के शासनकाल में ही हो गया था, क्योंकि ये धर्मों में बहुत सारी कमियाँ देखता था कि भाई जो शिया हैं वही रहेंगे, सॉरी सुन्नी है वही रहेंगे, ना शिया रहेंगे, ना हिंदू रहेंगे, ना सिख रहेंगे, ना मराठा रहेंगे, कोई नहीं रहेगा, ठीक है। इसका मतलब बस यही था। उसकी धार्मिक कट्टरता और संकुचित नीति का बुरा प्रभाव साम्राज्य की शक्ति और व्यवस्था पर पड़ा। औरंगज़ेब कट्टर सुन्नी मुसलमान था और उसने जीवन और राज्य से संबंधित प्रत्येक पक्ष को धर्म के चश्मे से देखा था। उसने अकबर की उदार राष्ट्र नीति को पूरी तरह उलट दिया। इस धार्मिक पक्षपात में हिंदुओं की हिंदुओं की भावनाओं को गहरी ठेस लगी। औरंगज़ेब की धार्मिक सहिष्णुता के कारण जाटों ने मथुरा, वृंदावन, भरतपुर, आगरा और आसपास के राजपूतों ने मेवाड़ तथा मारवाड़ में, सिखों ने पंजाब तथा मराठों ने दक्षिण में तथा मराठ कहाँ के थे? महाराष्ट्र के। बात करते हैं सनातनियों ने दिल्ली के आसपास विद्रोह करना शुरू कर दिया, किया। और औरंगज़ेब के समय में, और औरंगज़ेब के समय में ध्यान रखना, और औरंगज़ेब के समय में तथा उसके बाद उन्होंने मुगल साम्राज्य को चैन से जीने नहीं दिया। तो बात करते हैं औरंगज़ेब ने शिया और सुन्नी में भी भेद किया। इसके फलस्वरूप स्थान स्थान पर दंगे हुए और दक्षिण भारत में राजकीय स्तर पर लंबे युद्ध चलते रहे। इससे राज्य की शक्तियाँ खोखली हो गईं और मुगलों को गौरव क्षीण हो गया। जो मुगलों का जो गौरवशाली शक्ति गौरवशाली शक्ति हो जाती है वो यहाँ पर क्षीण हुए देखती हुई मिलती है। तो बात करते हैं औरंगज़ेब की राजपूत नीति के कारण राजपूत का एक बड़ा वर्ग असंतुष्ट हो गया। इस शत्रुता के कारण शाही फौजों के रेगिस्तान भूमि के अधिक परिश्रम करना पड़ा। रेगिस्तान भूमि में अधिक परिश्रम करना पड़ा, राजकोष के बहुत से रुपए खर्च हो गए और इस प्रकार औरंगज़ेब को इस नीति के कारण बहुत धन और जन की क्षति उठानी पड़ी। अब तक मुगल सम्राटों के मुगल सम्राटों को अच्छे राजपूत सेनापति मिल सके, मिल जाते थे, ठीक है, मिल जाते थे। अच्छे कौन? राजपूत सेनापति, जो राजपूत सेनापति होते हैं, जो लड़ते हैं, वह मिल जाते थे। इस लाभ से भी वंचित रह गया। अब ये भी क्या है, मिलना यहाँ पर बंद हो गए, खुद में क्या हो गए, वो शत्रु हो गए। बात करते हैं वंचित रह गया। इस राजपूत के युद्ध के कारण दक्षिण में अशांति रही और औरंगज़ेब अनिश्चित होकर अपने शत्रुओं से कभी लोहा नहीं ले सका, क्योंकि उसके पास सेनापति अच्छे नहीं थे। कोई भी यहाँ पर जब सभी लोगों से वो क्या कर रहा है, शिया सुन्नी है ना, सिर्फ़ सुन्नियों से यहाँ पर देख रहा है, बाकी सभी को नीचे रख रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर एक प्रकार से देखने को मिल जाता है। तो उसमें क्या हो, इसकी शक्ति जो थी वो छिड़ होती चली गई, ठीक है। बात करते हैं अगले। औरंगज़ेब ने अपनी साम्राज्य साम्राज्यवादी नीति को सार्थक बनाने के लिए दक्षिण के राज्यों के साथ दीर्घकालीन युद्ध चलाया। इन युद्धों में मुगलों की बड़ी क्षति हुई। और बता बात करते हैं, अनवरत युद्ध में लगे रहने से राजकोष खाली हो गया और राज्य की व्यवस्था बिगड़ गई। लगभग बरसों तक सैनिकों को वेतन नहीं मिल सका, अतएव वे हतोत्साहित हो गए। दक्षिण के अधिकांश कृषक उजड़ गए और कृषि नष्ट हो गई, गाँव के गाँव नष्ट हो गए और दक्षिण का अधिकांश भाग वीरान हो गया। इस आर्थिक विनाश का मुगल साम्राज्य पर बहुत प्रतिकूल प्रभाव पड़ा। लगभग 25 वर्ष तक इन, क्या हुआ था, लगभग 25 वर्ष तक इन युद्धों में फंसे रहने के कारण उत्तरी भारत का नियंत्रण और शासन ढीला हो गया। जिस पर इनका अधिकार हुआ करता था उत्तर भारत पर, वह भी शासन कैसा हो गया, ढीला पड़ गया। व्यवस्था कुल बढ़ने लगी। कैसे लड़ी, जो व्यवस्था थी वो कुव्यवस्था बढ़ने लगी। व्यवस्था को हटाकर उल्टा क्या हो गया, कुव्यवस्था बढ़ने लगी, वहाँ पर देखने को पनपने लगी। औरंगज़ेब का संदेहशील स्वभाव, क्योंकि वो संदेह बहुत करता था, औरंगज़ेब का संदेहशील स्वभाव भी साम्राज्य को कमज़ोर करने का एक कारण बन गया। इस अवगुण के कारण वह साम्राज्य की हर काम को स्वयं करना चाहता था और सदा अपने अफसरों को संदेह की दृष्टि से देखता था। साम्राज्य के संदेह, सॉरी सम्राट कह रहा है यहाँ पर, ठीक है, सम्राट के संदेह करने को इस नीति का उसके पुत्रों संबंधित राज कर्मचारियों पर बहुत बुरा प्रभाव पड़ा। उन्हें अपने विवेक और साहस पर भरोसा करना छोड़ दिया। तो विवेक और साहस होता है, क्योंकि आप शक करोगे तो वह साहस टूट जाता है। वह भरोसा करना छोड़ दिया। वे सदा सम्राट का मुँह ताकते थे। इसी स्थिति में काम बिगड़ जाता था, दायित्व का अभाव होता था और राज सम्राट के क्रोध से बचने के लिए टाल मटोल का मार्ग अपनाते थे। ठीक है, बात करते हैं आगे। उसने निरुत्साह और जीवनहीनता कूट कूट कर भर गई। कैसी? निरंकुशता और जीवनहीनता कूट कूट कर भर गई। साम्राज्य की विशालता और केंद्रीय शक्ति द्वारा संचालन राज्य की दक्षिण पश्चिमी राज्य की पद्धति से भी मुगल शक्ति का ह्रास कालांतर में हुआ। कहा हुआ? ह्रास जो था वो कालांतर में होता चला गया। इसने बड़े बड़े साम्राज्य के चलाने का भार बहुत योग्य और उदार पर कुशल व्यक्ति द्वारा ही क्या हुआ करता था? निभ सकता था, ठीक है, निभ सकता था। औरंगज़ेब के समय में अनुदार नीति का सूत्रपात हुआ। इससे उसने विस्तृत साम्राज्य के विभिन्न भागों में असंतोष फैलने लगा। जो था, क्या हुआ? विभिन्न भागों में असंतोष देखने को मिलता है और इसे दबाना असंभव हो गया। नेक्स्ट जो अपना हो जाता है, नेक्स्ट हो जाता है दलबंदी। कौन सी? दलबंदी। नेक्स्ट पॉइंट देखने को मिलेगा कौन सा? दलबंदी का, जिसमें दरबार की दलबंदी भी इस युग की एक विशेषता थी। जो दरबार की दलबंदी होती है यह भी एक प्रमुख विशेषता देखने को मिलती है। अकबर के समय तक उसकी प्रतिभा एवं व्यक्तित्व के कारण ऐसी दलबंदी दबी रही, जिसके बाद सिया और सुन्नी के भेद ने ज़ोर पकड़ लिया। सिया और विदेशी अमीरों का वर्ग आपस में ईर्ष्या करने लगा और प्रत्येक दल इस अवसर की ताक में रहता था कि किस प्रकार दूसरे दल को नष्ट करें और सम्राट पर स्वयं प्रभाव डाल सकें। तुरानी, ईरानी और देसी मुसलमानों के द्वंद्व ने औरंगज़ेब की मृत्यु के बाद विभत्स रूप धारण कर लिया और साम्राज्य का विनाश का कारण बन गया। जब औरंगज़ेब की मृत्यु हो जाती है, तब यही लोग इसके विनाश का कारण बन जाते हैं, मुगल साम्राज्य के विनाश का। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट आता है सैनिक कुव्यवस्था। यहाँ पर सैनिक भी कुव्यवस्था इसकी हो जाती है, छिन्न भिन्न हो जाती है। सैनिक कुव्यवस्था को भी कुछ इतिहासकारों ने मुगल शक्ति के पतन का कारण बताया है। इस युग में बड़े साम्राज्य का व्यवस्थित, व्यवस्थापित रखने के लिए एक बड़ी और शक्तिशाली सेना की आवश्यकता होती थी। अकबर ने शासनकाल तक सेना की व्यवस्था ठीक रही, पर इसके बाद जागीर की प्रथा चालू कर दी गई। क्योंकि पहले क्या थी, जो अकबर था, अकबर भी क्या करता था, वेतन वगैरह दिया करता था, ठीक है, मगर यहाँ पर जागीर की प्रथा यहाँ से स्टार्ट हो जाती है बाद में, ठीक है, हो गई। और मनसबदारी की प्रथा को दोष घुस दोष घुस गया। पहले क्या चलती थी, मनसबदारी प्रथा चला दी गई थी। कौन सी मनसबदारी किस चलाई थी? अकबर ने चलाई थी, हमें सब कुछ पढ़ा रखा है, ठीक है। उसमें दोष देखने को मिल जाता है, सेनापतियों के आपस में अविश्वास और प्रति प्रतिस्पर्धा का कुचक्र तेज हो गया। प्रांतीय सूबेदार भी सेना रखते थे, सैनिक को प्रांतीय सूबेदार और मनसदार के प्रति भक्ति रखनी पड़ती थी। सम्राट से उसके संबंध कम हो कम हो जाता था, सम्राट से उसके संबंध कम होता था। अकबर के बाद सैनिकों का जीवन विलासी हो गया। कैसा हो गया? विलासी हो गया। निरंतर युद्ध करने से वे ऊब गए। अतः उत्तरकालीन मुगल सम्राटों की सेना कुव्यवस्था और।
अनेक सॉरी अनैतिकता का शिकार हो गई। लगातार औरंगज़ेब क्या कर रहा था? युद्ध कर रहा था और सेना उससे ऊब गई थी। तो इसलिए भी यहाँ पर इसकी सेना में छिन्न भिन्न होते हुए देखती हुई मिलती है है ना? दिखती हुई मिलती है। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट पॉइंट आता है निर्बल उत्तराधिकारी। कौन? निर्बल उत्तराधिकारी। औरंगज़ेब के बाद उसके सभी उत्तराधिकारी अयोग्य थे। इस प्रकार की केंद्रीयभूति शासन व्यवस्था में औरंगज़ेब के उत्तराधिकारी जैसे अयोग्य और अप्रतिम शासकों का कोई महत्व नहीं रह सका। इस विशाल साम्राज्य का छिन्न भिन्न स्वाभाविक सा हो गया। विवेक विकेंद्रिता विकेंद्रीकरण की प्रवृत्तियाँ ज़ोर पकड़ने लगी और स्थान स्थान पर नई शक्तियाँ पैदा हो गईं। मौका पाते ही प्रांतीय सूबेदारों ने अपने को स्वतंत्र बना लिया और दिल्ली से अपना संबंध विच्छेद कर दिया। दिल्ली से अपना संबंध तोड़ दिया, एक प्रकार से कह सकते हैं विच्छेद करना। नेक्स्ट पॉइंट जो हो जाता है वो हो जाता है विदेशी आक्रमण। कौन से? विदेशी आक्रमण। तो विदेशी आक्रमण की बात करते हैं। मुगल साम्राज्य के पतन में विदेशी आक्रमण से और भी धक्का लगा। नादिर शाह और अहमद शाह अब्दाली के आक्रमण हुए और जीर्ण शीर्ष साम्राज्य की इमारत गिर गई। इन आघातों को वह सहन ना कर सका। जो है ये आघात वगैरह हो जाते हैं, उनको ये सहन नहीं कर सका था। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की ओर। नेक्स्ट पॉइंट जो हो जाता है वो जाता है समुद्रिक शक्ति दृढ़ ना होना। समुद्रिक शक्ति दृढ़ ना होना। मुगलों ने सामुदायिक शक्ति दृढ़ करने की कोशिश नहीं की। उनका साम्राज्य बड़ा था, उनके तीन तरफ़ समुद्री किनारा था, पर मुगल साम्राज्य ने इस ओर कोई ध्यान नहीं दिया। यह उसकी भूल थी। बिना नौसेना के उस समय किसी राज्य की रक्षा संभव नहीं थी, क्योंकि यूरोपीय शक्तियों ने इस दिशा में पर्याप्त उन्नति की थी। इस स्थिति में नौसेना की उपेक्षा मुगलों के लिए घातक सिद्ध हुई। तो यहाँ पर जो बाहरी आक्रमण हुए थे वो किसके द्वारा किए गए थे? समुद्र के द्वारा किए गए थे। मगर जो कह सकते हैं मुगल साम्राज्य औरंगज़ेब था, इसके पास नौसेना नहीं थी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। सातवां जो पॉइंट हो जाता है वो होता है मुगल सम्राट, मुगल सरकार का स्वरूप। कौन सा? मुगल सम्राट सरकार का स्वरूप देखने को मिल जाता है। मुगल सरकार वास्तव में पुलिस सरकार थी और इसका मुख्य कार्य क्षेत्र आंतरिक और बाह्य सुरक्षा प्रदान करना था, एक और कर एकत्रित करना भी था। मुगल हिंदुओं और मुसलमानों को मिलाकर एक राष्ट्र बनाने की बनाने में असफल रहे। मुगल जो थे वो मिलकर एक राष्ट्र बनाने में असफल रहे। औरंगज़ेब की कट्टरता ने उसकी उत्तराधिकारिता को समाप्त कर दिया। आपको पता है हिंदू पर उन्होंने जजिया कर लगाया था औरंगज़ेब ने, अकबर ने समाप्त किया था।
पंद्रह में। अकबर ने जजिया कर जो समाप्त किया था, वो पंद्रह में समाप्त किया था। और यहाँ पर जो औरंगज़ेब आता है तो जजिया कर जो होता है, वो हिंदुओं पर दोबारा लगा दिया जाता है, ये स्टार्ट कर देता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट जो जाता है, वो जाता है उत्तराधिकारी का त्रुटिपूर्ण नियम। कौन सा? उत्तराधिकारी का त्रुटिपूर्ण नियम। मुगलों ने ज्येष्ठ ज्येष्ठाकार का कोई नियम नहीं बनाया था, अतः उत्तराधिकारी के लिए भाइयों में संघर्ष होता था और जो योग्य होता था वह राजा बनता था। शाहजहां और औरंगज़ेब के समय यह सिलसिला पराकाष्ठ पर पहुँच गया और उत्तराधिकारी के निर्णय के लिए सदा शहजादों ने तलवार का सहारा लिया। उत्तरकालीन मुगलों में काल में इस प्रणाली का घिनौना रूप उभर कर सामने आया। जो प्रणाली जो हो जाती है, इसका घिनौना रूप आपको देखने को मिलता है। और शक्तिशाली शासक निर्माता उमर केवल अपने निजी स्वार्थों के लिए सम्राटों को सिंहासन पर बैठते तथा उतारते थे। इन्हीं सब कारणों से मुगल साम्राज्य का पतन हो गया। तो लास्ट शासक जो हो जाता है वो बनता है बहादुर शाह ज़फ़र, क्योंकि औरंगज़ेब की मृत्यु हो जाती है, फिर गद्दी पर कौन बैठता है? गद्दी बैठता है बहादुर शाह ज़फ़र। और धीरे धीरे बाहर से आक्रमणकारी हो जाते हैं और बहुत सारे जो जो इसके दुश्मन हो जाते हैं औरंगज़ेब के, सभी यहाँ पर आक्रमण करते हैं और बहादुर शाह ज़फ़र की भी वहाँ पर मृत्यु हो जाती है, ठीक है। तो यहाँ कह सकते हैं, सॉरी, बहादुर शाह ज़फ़र की मृत्यु होती है, कंफर्म नहीं मुझे, ठीक है। तो बात करते हैं उसके बारे में, अगली वाले में डिस्कस कर लेंगे जब हम बढ़ेंगे आगे की ओर, ठीक है। तो वहां पर क्या होता है बहादुर शाह का, वो सब कुछ देखने को मिलेगा। तो फ्रेंड्स वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। और फ्रेंड्स अगर आपको नोट्स डाउनलोड करना है तो बिल्कुल आपको पट्टी पे चलते हुए हमारी साइट मिलेगी W W W paper hacker dot in. और जो भी आपको नोट्स डाउनलोड करना है इसमें से सब कुछ आप डाउनलोड कर सकते हैं और अपना भी नोट्स वहां पर आपको मिल जाएगा। तो फ्रेंड वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस कर देना, नोटिफिकेशन आपके घर पर पहुंच जाएगा। तो फ्रेंड जय हिंद, जय भारत।